Hello YouTube family, good morning. कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel Anamika lifestyle blog में। तो फ्रेंड्स, पिछले ब्लॉग के विनर थी अनामिका यादव जी और दूसरी जो थी वो सोनिया करके उनके चैनल का कुछ नाम है। तो आप दोनों को बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोगों का प्यार सपोर्ट बस इसी तरह से बना रहे, इसी तरह से आप लोग मेरे ब्लॉग रेगुलर देखते रहिए और लाइक कमेंट किया कीजिए। चैनल पर जो लोग नए जुड़ते हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, क्योंकि इसी तरह से daily routine लाइफस्टाइल मैं अपना शेयर करती हूँ अपने चैनल पे। तो चलिए फ्रेंड्स, शुरू कर लेते हैं आज का ब्लॉग। के ब्लॉग में आप मैं आप लोगों के साथ बहुत इम्पोर्टेंट जो मेरे और मेरे हस्बैंड के बीच का जो रिश्ता है, कैसा है, क्या है, सब कुछ आप लोगों के साथ आज शेयर करूँगी। तो आप लोग ब्लॉग को पूरा देखिएगा और अच्छा लगेगा तो लाइक लाइक और कमेंट ज़रूर से करिएगा। फ़िलहाल अभी मैं बना रही हूँ सुबह का नाश्ता और आज नाश्ते में मैं बना रही हूँ पास्ता, जिसको मैक्रोनी भी बोलते हैं। तो यहाँ पर मैंने बॉईल करके रख लिया है मैक्रोनी को पहले ही और साथ में लहसुन और मिर्च काट लिया है। और अभी मैं प्याज को चॉप कर रही हूँ। हस्बैंड की तबीयत ना आज फिर से वही हाल है, अभी भी ठीक नहीं हुए हैं, तो उनको तीखा तीखा सा खाने का मन हो रहा था। और आज का जो ये ब्लॉग है वो है मंडे का। आज हस्बैंड की छुट्टी है तो घर पे ही हैं, वो तो सही है कि छुट्टी है, नहीं तो ऑफिस में फिर काम रहता तो जाना ही पड़ता मजबूरन। और और मैं इधर बना रही थी नाश्ता और वो आ गए थे वैसे में ही उठकर मेरे से बातें करने, क्योंकि हम दोनों की बातों ना बातें जो है ना किचन में ही चलते रहती है। मैं तो सुबह शाम दोपहर किचन में ही रहती हूँ, तो जब भी उनको टाइम मिलता है आ जाते हैं किचन में अपने बातों को लेकर के, और बातें हमारी होती रहती है। हंसी भी कुछ कुछ बातें ऐसी होती है जो हंसी वाली भी होती है। तो बातें जो हो रही थी वो हंसी वाली ही थी, लेकिन क्या थी मुझे अभी याद नहीं है। तो यहाँ पे मैं बना भी रही थी नाश्ता और हम दोनों की बातें भी चल रही थी। और कल का जो ब्लॉग था ना उसमें एक नई सिस्टर हमारी सोनिया जी करके जो जुड़ी हैं, तो उन्होंने कल कमेंट किया था कि दीदी ईटानगर में मैं रही हूँ, तीन साल रही हूँ, मेरे हस्बैंड की पोस्टिंग थी वहाँ पे। तो शायद वो हरियाणा की हैं और मैं उनसे बोलना चाहूँगी अगर वो मेरा ये ब्लॉग देख रही होंगी तो आप प्लीज़ इसी तरह से जुड़े रहिएगा मेरे चैनल पे। और यहाँ पे हरियाणा के एक ड्राइवर भैया भी हैं जो कि ऑफिस में ही ड्राइवर का मतलब गाड़ी चलाते हैं, वो हरियाणा के ही हैं, अकेले रहते हैं यहाँ पे, अपने फैमिली नहीं लाए हैं। मेरे ही घर के पास मतलब मेरे क्वार्टर के पास में ही उनका भी क्वार्टर है। तो जब हमारी सेंट्रल गवर्नमेंट जॉब होती है ना तो मतलब एक बार ऐसा होता ही है कि सेंट्रल वाले लोग को अरुणाचल में भेजता ही है और यही बदकिस्मती कहिए या खुशकिस्मती कहिए हमारी भी हुई कि हम पहले ही बार में यहाँ अरुणाचल आ चुके हैं। तो एक तरह से खुशी भी होती है कि चलो अभी शुरू टाइम में यहाँ पे मिल गया है तो यह है कि चलो जब आगे, अभी क्योंकि अभी मेरी बेटी भी छोटी है, आराम से मैं कुछ दिन यहाँ रह सकती हूँ अगर सात साल आठ साल भी रहना पड़े तो, क्योंकि यहाँ पे मैं पाँचवीं तक उसको पढ़ा सकती हूँ, क्योंकि उतना तक पढ़ाने के लिए कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद का जो उसका पढ़ाई शुरू होगा ना, उसके लिए मुझे एक अच्छा स्कूल, अच्छी जगह की ज़रूरत है, तो तब तक तो यहाँ से मैं निकल ही जाऊँगी। तो इस वजह से ना थोड़ी खुशी भी होती है कि चलो अभी समय रहते यहाँ पे हूँ तो कोई बात नहीं, नहीं तो सेंट्रल गवर्नमेंट में जो भी है, जो भी सेंट्रल गवर्नमेंट के जॉब में है, उनको एक बार अरुणाचल तो आना ही रहता है। यहाँ पे देखिए पास्ता मेरा बन चुका है, साथ में ऊपर से मैंने मैगी मसाला डाला है। मेरे पास पास्ता मसाला नहीं था तो मैंने मैगी मसाला ही डाल दिया है। थोड़ा सा ऊपर से धनिया काट के डाल दूँगी फ्लेवर के लिए, और आज मिर्च थोड़ा ज़्यादा डाला है मैंने क्योंकि खाने का मन हो रहा है चटपटा सा हस्बैंड को, तो मैंने सोचा चलो थोड़ी सी तीखी ही बनाती हूँ। वैसे भी कुहू खाती नहीं है तो हम दोनों को ही खाना है, तो मैं तो थोड़ा तीखा भी रहे तो मैं झेल लूँगी क्योंकि उनको अच्छा लगे बस यही, मतलब इसीलिए मैंने सोचा कि चलो थोड़ा तीखा बनाती हूँ। तो यहाँ पे देखिए नाश्ता जो है वो बन गया है, सुबह के सारे काम जो हैं वो हो गए हैं, बस अभी पोछा लगाना है मुझे। और ये देखिए ये क्या है आप लोग बताइए देख करके, वैसे मैं बताती हूँ, आप लोग को पता है तो कमेंट कीजिए जल्दी जल्दी से, और नहीं पता है तो मैं बता रही हूँ। ये जो होता है ना खेकसा जिसको बोलते हैं, तो एक ना मेरे से छूट गया था, वही पक कर के देखिए इस तरह से फट गया था। तो मैं ना गई बाहर में तो देखा कि इस तरह से क्या हुआ है, तो मैंने देखा वही जो था फटा हुआ था। वैसे मैंने इसे छोड़ दिया था कि चलो पक गया है तो ठीक है, इसका ना बीज मैं घर पे लेके जाऊंगी, वहाँ वहाँ पे मम्मी लोग को दे दूँगी, लगा देंगी तो वहाँ ठीक रहेगा, क्योंकि वो हमारा घर के पास में खेत है और हमेशा जो है वहाँ पे ये रहेगा तो कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ तो फिर भी ख़त्म हो जाता है। तो इसीलिए मैं इसको ना रख दी हूँ सूखने के लिए, और जब ये सूख जाएगा तो इसका बीज मैं लेकर के जाऊँगी। और यहाँ पर देखिए एक तरफ मैंने पानी चढ़ा दिया है हस्बैंड को नहाने के लिए, और दूसरे तरफ मैंने आलू रख दिया है। नाश्ता कर लिया है सुबह का। ये बर्तन है जो कि अभी मैं सारा लगा दूंगी क्योंकि पानी निकल चुका है बर्तन से, और थोड़ा सा स्लैब पे मार ले रही हूँ कपड़ा, क्योंकि अभी मैंने बनाया है ना पास्ता तो थोड़े बहुत गिर जाते हैं, नहीं तो बाकी सारा कुछ जो है क्लीन ही है। और अब बस ना पोछा लगाना है, कपड़ा धोना है। तो मैंने सोचा चलो अभी काफ़ी टाइम बचा हुआ है तो मैं ना इधर का काम कर ले रही हूँ। बहुत टाइम से ना मतलब सात आठ दिन हो गए मुझे कैंची मिल ही नहीं रही थी। दो दो कैंची हैं मेरे पास, छोटे वाले, बड़े वाले तो नहीं है, छोटे वाले हैं, लेकिन पता नहीं कुहू कहाँ रख दी थी, मिल ही नहीं रही थी। फाइनली आज मिला तो मैंने सोचा चलो इसको काट के ना हटा देती हूँ, क्योंकि यहाँ पे जो मैंने मैट लगाया था ना वो थोड़ा ज़्यादा हो गया था तो अच्छा नहीं लग रहा है, इसको हटा दूँगी ना तो फिर ना फटने का डर भी नहीं रहेगा, नहीं तो ऐसे बार बार मुड़ के ना फट भी जाएगा। तो मैं और अभी ना एक दो दिन पहले कमेंट आया था बबीता जी का, चैनल को मोनेटाइज होने के को लेकर के उन्होंने पूछा था मुझसे, तो मैंने बताया था तो वो मुझसे बोल रही थी कि दीदी तब तो आप फेमस हो जाएंगी, पैसा कमाने लगेंगी तो, और फिर हम लोगों को भूल मत जाइएगा। तो ये बातें सुन के ना मुझे बहुत बुरा लगा है कि आपने सोच भी कैसे लिया ऐसे कि मैं आप लोगों को भूल जाऊंगी, क्योंकि मैं अभी जो कुछ भी हूँ youtube पर, मेरा जितना भी अभी ग्रोथ है वो आप ही लोगों की वजह से है, और आगे भी जो होगा वो उसकी वजह ही आप लोग हैं। मैं चाहे कितनी भी मेहनत कर लूँ, अगर आप लोग सपोर्ट नहीं करेंगे तो मैं कुछ भी नहीं कर पाऊँगी। तो आप लोगों को भूलना तो मतलब संभव है ही नहीं, ये सोचिएगा भी मत आप लोग। और ख़ास करके उन लोगों को जो लोग अभी अब मतलब शुरू से मेरे चैनल पर जुड़े हुए हैं, जैसे मेरी अनामिका जी हैं, बबीता जी हैं, सोनी जी हैं, और एक नॉलेज जी थी जो कि अभी आ, कुछ दिनों से उनका कमेंट नहीं आ रहा, पता नहीं उन्होंने मेरा ब्लॉग देखना बंद कर दिया फिर कमेंट क्यों नहीं करती। ये सारी जो है ना, और एक मोहिका मॉम्स है, मीरा जी हैं, इन सबको मैं कभी नहीं भूल सकती क्योंकि ये शुरू से मेरे चैनल पे हैं। जब मैं अभी मेरा छोटा चैनल है और अभी से आप लोग मेरे साथ हैं, मुझे सपोर्ट कर रहे हैं, तो एक तरह से जो आप लोगों के साथ मेरा लगाव है ना वो हमेशा रहेगा। चाहे मैं कितनी भी बड़ी यूट्यूबर बन जाऊँ, कितना भी पैसा कमाने लगूँ, वो जो लगाव है आप लोगों के साथ वो मेरा कभी नहीं छूटने वाला है। तो प्लीज़ आप लोग ऐसा कभी मत सोचिए। और आप लोग आप लोग पे मुझे भरोसा है, विश्वास है, आप ही लोग के भरोसे मैं अपने चैनल को ग्रोथ कर पा रही हूँ। तो प्लीज़ आप लोग इसी तरह से सपोर्ट बनाए रखिए और इसी तरह से रेगुलर ब्लॉग मेरा देखते रहिए। अभी कुछ दिनों से क्या हो रहा है ना कि कुछ लोग मेरे चैनल पर आ, कमेंट तो कर दे रहे हैं, देख तो रहे हैं, पर लाइक नहीं कर रहे हैं, बहुत कम लाइक आ रहा है। और मुझे पता चल जाता है कि आ, किन किन लोगों ने लाइक नहीं किया है, लेकिन मैं बोल नहीं सकती। तो प्लीज़ आप लोग ज़रूर से लाइक भी किया कीजिए, कमेंट करते हैं तो लाइक कमेंट आप लोग करेंगे तो ज़्यादा से ज़्यादा जो है मेरा चैनल आगे की तरफ बढ़ेगा। आप लोग का ही सहारा है, आप लोग का ही, आप लोग के ही भरोसे मैं जो भी कर रही हूँ वो कर रही हूँ। तो आप लोग थोड़ा सा अपना समय निकाल के मेरे वीडियोस को पूरा देखा करिए, क्योंकि अभी ना बहुत कम व्यू आ रहे हैं। ये सब देखती हूँ ना तो फिर ना हिम्मत जो है टूटने लगता है, लेकिन थोड़ी थोड़ी उम्मीदें जो हैं आप ही लोगों से मेरी बनी हुई हैं। तो आप लोग ब्लॉग को पूरा देखिए और लाइक कमेंट ज़रूर से किया कीजिए। और यहाँ पर देखिए अभी मैं ये बाहर वाला जो था ना, इधर भी बहुत फट गया था मैट, और अच्छे से जो था पूरे में नहीं बन पा रहा था, तो कटिंग कर कर के ना मैंने अच्छे से बैठा दिया है और सेलो टेप से बीच में जो है ना चिपका दिया है, क्योंकि बीच में ज्वाइंट है तो चिपका दूंगी ना इस तरह से, तो फटने का डर नहीं रहेगा और एक दूसरे के साथ जो है अच्छे से चिपका रहेगा, तो दिक्कत भी नहीं होगी झाड़ू पोछा वगैरह करने में। तो इसलिए मैं इसको भी आज फाइनली सब कंप्लीट कर दी हूँ। और अभी ना गोंद नहीं है, ख़त्म हो गया है, हाफ के जी का गोंद था, सारा ख़त्म हो गया। इस वजह से अभी मैं किचन का भी काम जो है नहीं कर पा रही हूँ। किचन की डीप क्लीनिंग करनी है, रूम की डीप क्लीनिंग करनी है, सारा सा, काम जो है बचा हुआ है अभी। और चलिए आते हैं अब मेन टॉपिक पे, जो कि मेरे और मेरे हस्बैंड के रिश्ते को लेकर के। ये कम, कमेंट जो है ना, ये सवाल जो है मुझे नहीं लगता कि सिर्फ बबीता जी ने ही पूछा है, इससे पहले भी दो तीन लोगों ने और पूछ लिया था, लेकिन मैं ना बताना नहीं चाह रही थी। मैं सोच रही चलो छोड़ो, क्या ज़रूरत है मतलब अपना जो रिश्ता है उसको <laughs> सबके सामने लाने का। लेकिन फिर आप हमारी फैमिली हैं, आप जो भी जानना चाहती हैं वो बताना हमारा मतलब एक ज़िम्मेदारी है। तो मैं सोच रही हूँ कि चलो आज फाइनली आप लोगों के साथ शेयर करती ही हूँ। देखिए हस्बैंड वाइफ जो होते हैं ना वो आ, आ, मतलब ट्रेन का <laughs> दो पहिया होते हैं, ऐसा का ऐसा कहा जाता है। तो दोनों का तालमेल होना बहुत ज़रूरी है। अगर एक अच्छा है एक ख़राब है तो फिर ना वो रिश्ता कभी भी सही ढंग से नहीं चल पाता है। तो यहाँ पे देखिए मैं अपने और अब मेरे हस्बैंड की बात करूँ तो शादी के बाद से बहुत सारा कुछ झेला है हम दोनों ने साथ में मिलके। कभी टाइम मिले तो वो सारा कुछ भी शेयर करूँगी आप सभी के साथ, अगर आप लोग जानना चाहेंगे तो। शादी के बाद हमारा लाइफ बिल्कुल भी नॉर्मल नहीं था, बहुत सारी मुश्किलें आई हैं हम दोनों के साथ में, लेकिन हम दोनों ने मिलके उसको एकदम जो है मतलब झेला है। उस मुश्किल दौर से हम लोग बाहर निकले हैं और इतना आसान नहीं था हम लोगों के लिए यहाँ पे पहुँचना। बहुत मुश्किलों के बाद ना हम लोग जाके आज थोड़ी सी नॉर्मल हमारी लाइफ जो है हुई है। बोलते वक्त ना मेरी <laughs> मतलब मेरा सांस जो है वो भारी हो रहा है, गला भारी हो रहा है, लेकिन फिर भी मैं आप लोगों को कहना चाहूँगी कि हमारा रिश्ता जो है ना बहुत अच्छा है। हम लोगों में कभी भी किसी भी चीज़ को लेकर के कभी कोई लड़ाई झगड़ा नहीं हुआ है। ये चीज़ें अलग हैं कि देखिए एक साथ रहने से जहाँ दो बर्तन रहते हैं वहाँ पे तो फिर आ, मतलब बजते ही हैं ना, तो थोड़ी बहुत नोक-झोंक हो जाती है। परिवार है इतना बड़ा तो थोड़ा बहुत तो होता है। उस चीज़ को माइंड ना मैं कभी करती हूँ ना हस्बैंड करते हैं, थोड़ी बहुत होती है, सबके साथ होती है। और इस मामले में ना मैं खुद को बहुत लकी मानती हूँ कि मेरे हस्बैंड जैसे लाइफ पार्टनर मुझे मिले हैं। मैं बहुत खुशकिस्मत मानती हूँ खुद को।
और ये देखिए फ्रेंड्स, आज बाहर का मौसम, बारिश होने वाला है ऐसा लग रहा है, लेकिन पता नहीं बारिश होता है कि नहीं। बादल बन रहा है पहाड़ में, देख रहे हैं धुंधला धुंधला पहाड़ हो रहा है। और मेरा पार्सल आने वाला है अभी, इसलिए मैं बाहर में वेट कर रही हूँ। शायद आ गया पार्सल वाले भैया। और ये आ गया पार्सल मेरा।
तो उम्मीद है आप लोग मेरे और मेरे हस्बैंड के बारे में जो कुछ भी जानना चाहते हैं आप लोग को पता चल गया होगा। अगर और कुछ भी आप लोगों का सवाल है तो आप लोग ज़रूर से पूछिएगा, मैं ज़रूर से बताऊंगी। और अब सारा काम वगैरह तो हो गया है, अब आ गई हूँ नहा धो करके मैं यहाँ दोपहर का लंच बनाने के लिए। तो यहाँ पे आज मैं बना रही हूँ बोडी और आलू का सब्ज़ी। तो ग्रीन वाला जो बोडी होता है ना उसकी सब्ज़ी बना रही हूँ। तो मैंने यहाँ पे पहले ही आलू को और जो बोडी है उसको मैंने दोनों को भून करके निकाल लिया है, इसलिए थोड़ी सी कढ़ाई काली काली नज़र आ रही है। तो आप लोग ये मत सोचिएगा कि कढ़ाई गंदा है। यहाँ पे मैंने प्याज डाल दिया है और पंचफोरन डाल दिया है। इसकी रेसिपी मैंने शेयर की है, तो आज तो पूरा मैं बता नहीं रही हूँ क्योंकि इसकी रेसिपी मैंने शेयर कर दी है, चार पाँच दिन पहले शायद मैंने शेयर करी है। आप लोगों को अगर देखना हो तो आप लोग देख सकते हैं। बहुत अच्छी बनती है ये वाली सब्ज़ी भी। हरी हरी सब्जियाँ खाना है ना जो सही रहता है, और अभी मिल रहा है तो खा रही हूँ। वैसे तो यहाँ सब्जियाँ बहुत ज़्यादा महंगी है हमारे यहाँ, जो भी सब्ज़ियाँ मतलब झारखंड में ना जो भी सब्ज़ी है वो बीस से पच्चीस के बीच में है। सोनी जी हमारी सिस्टर हैं एक, उन्होंने भी बोला था हाँ दीदी बहुत महंगा है आपके यहाँ पे सब्जियाँ, यहाँ पे हमारे यहाँ तो बीस पच्चीस के बीच का है। तो यही है यहाँ पे सारी चीज़ें जो महंगी है। और यहीं की या मतलब यहाँ का जो रेट सारी चीज़ों का मैं देखती हूँ ना, और जब घर जाती हूँ तो मुझे वहाँ की चीज़ें सस्ती लगती है। फिर जो रेट बताते हैं ना वहाँ के लोग मतलब बेचने वाले, वही रेट में मैं ले लेती हूँ क्योंकि मुझे सस्ती लगती है। लेकिन सस्ती होती नहीं, वहाँ के लिए भी उतना ही बहुत महंगा है। तो आदत सी बन गई है ये सारा चीज़ यहाँ पे मैनेज करते करते। तो यहाँ पे सब्ज़ी भी ना तैयार हो गई है, पानी डाल दिया है मैंने, बस एक उबाल आने तक पका लूँगी और हमारा सब्ज़ी जो है वो बन के रेडी हो जाएगा। आज खाने में मैंने दाल नहीं बनाया था, बस सब्ज़ी और चावल था, साथ में अचार है और फिर मैंने प्याज काट लिया है। मैं दही के साथ में खा लूँगी, हस्बैंड को सिर्फ सब्ज़ी ही दे रही हूँ क्योंकि अभी उनको टाइफाइड हुआ है ना, तो उनको मैं दही नहीं दूँगी और मैं दही सब्ज़ी और चावल से खा लूँगी। उसके बाद ये कपड़े ना, जैसे होता है कभी-कभी क्या है ना कि नहा के कपड़े अगर मैं छोड़ दूँ धो के तो फिर मुझे याद ही नहीं रहता। <laughs> ऐसा मेरे साथ बहुत बार होता है, तो मैं भूल ही गई थी कि मुझे कपड़े भी डालने हैं। तो फिर याद आया खाना वाना खाने के बाद, तो फिर मैं आ गई बाहर सारे कपड़ों लेकर के कि चलो भाई डाल लेते हैं क्योंकि अभी थोड़ी धूप है। और आज सारे काम मेरे लेट हुए हैं, मैं बताई नहीं आप लोगों को, लेकिन लेट हुए हैं क्योंकि पानी जो था ना, ये जो ब्लॉग है वो मंडे का है और पानी संडे को आता नहीं, आप लोग जानते ही हैं। तो पानी जो है आज भी कोई त्यौहार है और जैसे मुस्लिम लोगों का, तो मैं हम लोगों को लगा था शायद आज भी पानी ना चले, इसीलिए मैं बहुत ना टाइम वेट करने के बाद जो है अपना काम शुरू करी थी। तो फिर फाइनली जो पानी था वो चलने लगा था, तो कपड़े मैं ना धो ही दी कि चलो धो देती हूँ। नहाने के टाइम जा कर के पानी जो है चलना शुरू हुआ था, तो फटाफट से कपड़े मैं सारा मतलब भिगोई और धो ली, क्योंकि फिर क्या है ना कि इतने सारे कपड़े रख दूँगी तो फिर ना कल और ज़्यादा हो जाएगा, इसीलिए मैंने सोचा चलो धो लेती हूँ। और फिर कल है कि विश्वकर्मा पूजा है, तो फिर कल का जो काम है वो जल्दी जल्दी ख़त्म करके पूजा पाठ भी करना रहता है। अच्छा आप लोग बताइए, आप लोग के यहाँ विश्वकर्मा पूजा होता है कि नहीं होता है, किसके किसके यहाँ होता है, प्लीज़ आप लोग कमेंट ज़रूर करिएगा। और ये जो पार्सल आया हुआ था इसको भी रखना था। ग्रॉसरी का सामान मैंने मंगाया है, बहुत चीज़ें ख़त्म हो गई थी, जो चीज़ ज़रूरत है वही मंगाया है, एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं मंगाई हूँ क्योंकि अभी मैं खुद ही सोच रही हूँ कि चीज़ें जो हैं वो जल्दी जल्दी से ख़त्म करूँ। तो यहाँ पे मैंने मैदा मंगाया है, ये रागी का आटा मंगाया है मैंने, अभी जितिया आ रहा है ना तो जितिया में काम आएगा। और चीनी ख़त्म हो गया था, चीनी मंगाया है, एक पैकेट बेसन और ये रिफाइंड मंगाया है क्योंकि अभी घर जाऊंगी ना तो बहुत सारी चीज़ें बना के लेके जानी होगी सफ़र के लिए। और ये एक हॉर्लिक्स मंगाया है कुहू के लिए। तो अभी सारी चीज़ों को चलिए रख लेती हूँ सारा ग्रॉसरी वाला बैग में। और आज के ब्लॉग के लिए बस इतना ही। उम्मीद करती हूँ ब्लॉग आज का पसंद आया होगा आप सभी को। अगर पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर मेरे नए होंगे तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कैसा लगा आज का ब्लॉग आप सभी को। चलिए मिलती हूँ आप सभी से नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।